हेलो एवरीवन, मटर का सीज़न आ गया है और मार्केट में तो मटर एकदम फ्लड के जैसे हर सब्ज़ी वाले के पास है। तो सोचा क्यों ना मटर के साथ ही आज कुछ बनाया जाए। तो आज बनाएँगे हम मटर का उसल। बेसिकली ये ग्रेवी वाली डिश है जो चाहे तो आप चपाती, सब्ज़ी, पूरी के साथ एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन ब्रेड के साथ इसका टेस्ट तो ना बहुत ही बढ़िया लगता है। तो मटर उसल बनाने के लिए सबसे पहले हम एक ग्रीन मसाला पेस्ट रेडी करेंगे और इसके लिए मैंने लिया है आधा कप खिसा हुआ नारियल। मैंने फ्रेश नारियल यूज़ किया है, आप चाहे तो सूखा वाला भी यूज़ कर सकते हैं अगर फ्रेश नहीं है तो। फिर मैंने डाल दिया मुट्ठी भर धनिया के पत्ते, तीन हरे मिर्च और आधा कप पानी डालकर इसका एकदम स्मूथ पेस्ट रेडी कर लिया है। ये वाली जो सब्ज़ी है ना वो थोड़ी तीखी ज़्यादा अच्छी लगती है, इसलिए मैंने तीन हरे मिर्च लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लीजिए। मटर का उसल हम कुकर में बनाएँगे। तो कुकर में मैंने दो बड़े चम्मच तेल गरम कर लिए हैं। इसमें डाल दिया है जीरा। जैसे ही जीरा चटक जाए हम डाल देंगे कड़ी पत्ता और एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अगर आपके पास अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं है ना तो अदरक और लहसुन आप वो मिक्सर में जब ग्राइंड किया था ना हमने मसाला पेस्ट, उसमें भी ऐड कर सकते हैं। हल्का हल्का ब्राउन हो चुका है हमारा अदरक लहसुन। इसमें डाल देंगे हींग और मैंने डाला है हल्दी पाउडर, साथ में डाल दिया है गोड़ा मसाला। अगर आप महाराष्ट्र में रहते हैं तो आपको गोड़ा मसाला ज़रूर पता होगा, लेकिन अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो इसकी जगह आप चाहे तो गरम मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। मसालों को मैंने 30 सेकेंड्स तक पका लिया था और फिर डाल देंगे हमारा ग्रीन मसाला पेस्ट। देखते ही कितना रिफ्रेशिंग लगता है ना ये कलर। अब इस पेस्ट को हम एक मिनट के लिए पका लेंगे मीडियम फ्लेम पर। एक मिनट बाद हम इसमें डालेंगे हमारे मटर। तो यहाँ पे मैंने एक कप मटर लिया है, ये ऑलमोस्ट 250 ग्राम्स है। अगर आपके पास फ्रेश मटर नहीं है ना तो फ्रोज़न मटर भी चल जाएगा, लेकिन फ्रेश यूज़ कीजिए तो ज़्यादा हेल्दी रहेगा। साथ ही डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार और पानी डाल देंगे। पानी यहाँ पे मैंने एक कप डाला है। आपको कितनी ग्रेवी चाहिए, पतली या गाढ़ी, तो आप उसके हिसाब से पानी डालिए। लेकिन मटर का उसल बन रहा है और उसल में तो थोड़ा ग्रेवी टाइप होता ही है, मतलब पानी ज़्यादा होता है इसमें। अब यहाँ पे दो सीटी ले लेंगे कुकर की और इसे पाँच मिनट तक पकने देंगे लो फ्लेम पर। और जैसे ही प्रेशर सेटल हो जाए, हमारा जो बहुत ही tasty sabzi है मटर उसल की, वो रेडी है। तो मैं यहाँ पे इसे ब्रेड के साथ सर्व करने वाली हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने प्लेट में प्याज ले लिए हैं बारीक कटे हुए। मैंने यहाँ पे नॉर्मल वाला ब्रेड लिया है, आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड, मल्टीग्रेन ब्रेड कोई भी ले ले। टोस्ट करके लेंगे ना तो और भी ज़्यादा tasty लगेगा। साथ ही इसमें रख दिया है नींबू का एक टुकड़ा और डाल देंगे हमारा स्टार इंग्रेडिएंट जो है मटर उसल। तो आप भी इस आसान सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर रेसिपी अच्छी लगे ना तो बिना किसी झिझक के Like, Share और Subscribe कीजिए। साथ ही bell icon को क्लिक करना भूलिएगा नहीं। Thanks for watching, bye.